नमस्कार दोस्तों आज की वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप VOY 36 मोबाइल में आपकी तरीके से Net Speed Indicator को On कर सकते हो यहाँ पर देख पार हो मेरे बैटरी के बगल में यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा Net की Speed दिखाई दे रही है तो आपको क्या करना है इस Net Speed Indicator को Enable करने के लिए आपको क्या करना है आपको जाना है अपने मोबाइल के सेटिंग में और उसके बाद यहाँ पर नीचे के तरफ आएंगे तो एक option मिलेगा Display and Brightness तो आपको Display and Brightness पे क्लिक करना है इस पे क्लिक करने के बाद नीचे के तरफ आएंगे फिर से यहाँ पर आपसे मिलेगा Status Bar तो आपको Status Bar पे क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए एक option लेयर Real Time Network Speed में ने इसको Disable कर दिया तो यहाँ पर आप देख पार है बैरेक्ट्री के बगल में जो दिख रहा था वो नहीं दिख रहा है अगर फिर से एनेबल करेंगे तो यहाँ पर देखने लगा तो इसी को आपको एनेबल कर देना है बस आपका Net Speed Indicator जो है उपर सोहने लग जाएगा